आप उससे बहुत प्यार करते हो, आप किसी लड़की से बहुत प्यार करते हो, उसे चाहते हो अपनी करीब रखना, अपने दिल के पास रखना, आप चाहते हो कि वो सारी चीते मुझे आगे बताएं, वो मुझे से इमोशनली अटाच रहें और हमारा प्यार आगे पढ़ें, तो ये चीज़े आप जरूर ध्यान से सुनो और इन टिप्स को फॉलो करो चाहे कितने भी रूड लड़की हो, चाहे कैसी भी लड़की हो चाहे वो आप से कुछ दिनों से बात कम कर रही हो या फिर थोड़ा से अपिप्योड है औरक लड़की है, या पीप सब्सक्राब करने वाली है ट्राइ करके देखना तो उसे पहले उसे इमोशनली अटाच करना होगा किसे भी टाइब की लड़की हो, उसका मूद कैसा विराथा हो या वो एंगल मूद मेरे रही हो, फोड़ी नॉटी है चंचल है लेकिन हर एक लड़की एमोशनल जरूर होती है तो उसे एमोशनल को आपको create करना है वो emotional moment से वो आपके साथ create हो उसे अपनी emotionally करीब जरूर ना है अगर कोई लड़की आपसे emotionally attach हो गई तो सबसे पहरा benefit आपको यह होगा कि वो शारी बाते आपको आपके बताएगा आपसे दूर तूर जाएगे ही नहीं कि आपका साथ उसे बहतर लगना चाहिए उसके बहुत से सही एह हो बहुत सारी नहीं हो लेकिन आपका साथ होना आपके पास उना उसे सबसे एक्साइट्मेट लगे ड़े अपनी उसके सामें करूं। तब को फ्लarट करना काफी पसन दो एक और जो बंदा उसके साद कर था प्लर्ट करता है इमोश्णारी भी फ्लर्ट होता है और उ знак बुल्म gust सब्सक्राइब करेंगे कि इस आफ मुझे देहने में काफी अच्छी पीलिंग आती है तो जितना धेर वो आपके साहत रहेंगी, जितना बात करेंगे घरी अवाहिंगे ह tomar है कि silicone 6 कि अपने अपने मोले ही तो और तो उसने ला के लिए पर कर में अच्छे सो तो चाहिए कि कुछ घूमने जाना, कुछ ऐसे यादों को उसके सामने रखे, रुमैंस को इसके सामने रखे, जो वो रुमैंस चाहती है, तो यह आपको उनके करीब लेकर आएगा, लड़के ऑपन होके तब ही बात करेगी, जब उसे यह satisfaction मिलेगा, कि उसकी बाते किसी thought person के पास नहीं सारे अक्सर boys यही गल्दी करते हैं, उसकी बाते हैं उसके chats को किसी अपनी close friend के साथ share करते हैं, यह किसी बिलटी को पसंद नहीं होता, इसे पर भरुसा तूटता है, और अक्सर आजकल यही साइस उसे हो रहे हैं, तो आप उनके भरुसा दिलाओ कि आपकी बुलीवी कोई भी च चीज़ें, मुझसे कहीं नहीं होगी, मैं किसी के पास share नहीं करूंगा, वो आपकी और मेरी बहुत ही private बाते हैं, मैं किसी के साथ share नहीं कर सकता, भरुसा create करो, real हो, देखो, real होना काफी ज़रूरी है, लेकि उसे के साथ अपना attitude भी maintain करके चलो, लड़के हमशा उनके पी और वैसे बाते करो, जो उनके दिमाद में चले, आप उसे वैसे बात करो, जिसके वो अटक जायर, आपसे बाद बाद पुछें कि तुम वो बाल बोर रहे थे ना, उसे का प्रोना, क्या मतलब था उसका, ऐसे चीज़े आप उसके साथ create करो, और अपना realness उसके पास हमेश लड़के की fantasy को सच करना, देखिए fantasy का मतलब यह नहीं कि आप उसके लिए बहुत बड़ी और महगी चीज लेकर आजाए, कुछ चोटी-चोटी fantasy होती है न, बहुत साही लड़की आइस पिन खाने पर भी और आपके साथ एक कप चाय पीने पर भी इंप्रस हो जाती है, और आपके साथ वो खुछ नहीं देखे लिए, आपके और आपके साथ आएगी, आपके और दोस आएगी, लास्ट वर्ट सबसे इंपर्टिन, इमोशनल डिपेंडेंस से कुछ ऐसा कीजिए, कुछ ऐसी पीलिक्स करिएट कीजिए, कि वो जाए कुछ भी हो जाए, आपके जो डिपेंडेंट उसकी कोई भी ऐसे आदर, आपकी कोई भी ऐसे लग जो अग जाए, अगर उसे लग लग गई तो ड़ीट लीट जावग दो नहीं रह पाएगी, बीच पीच में आप फोड़ा गयाप दिन आप जाएगी, जैसे कि आप बात के करते हैं, लगातार बात क करते हैं, तो उन पातों में फुरसा ब्रेक रिट आएगे, ऐसा करने से यह होगा कि वो थोड़ा तड़ा तड़ेगी, जब उस पर तड़ आप आएगी, तो डेफिनेटली आपको कॉल करेगे, आप से मिलने की चाहत रखेगे, आप से मिलने आएगी, जब आप से मिलो के आपको यह सारी बाते अच्छी लगी होगी, कॉमेंट में एक हाट जरूर देना अपने प्यार के नाप, होप सो कि आप इस चानल को सब्स्प्राइब जरूर खरोगे, थैंकी सो मच.